उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा दलिच चहरा मायावती है उत्तर प्रदेश की चार बार मुख्यमंत्री रहने वाली मायावती ने 35 साल पहले 1989 में बिजनौर सीट से चुनाव लड़कर संसद में पहुची थी उसी सीट पर परिसीमन के बाद नगीना सीट बन गई है जहां से अब की बार आजाद समाजपाटी के नेता चंदर शेखर आजाद के चुनाव लड़ने की बात है समाजबादी पाटी अपने कोटे से उनको टिकेट देने वाली है तो क्या उत्तर प्रदेश में दलितों का सबसे बड़ा चहरा बनाने की चुनावती अब की बार फिर नगीना सीट पर होगी नगीना सीट पर 16 लाख वोटर हैं जिन में 6 लाख मुसलिम और 3 लाख दलित हैं यानि इनका समर्थन जिस दल को मिल जाए उसकी जीत पक्की हो जाएगी दरसल चंदरशेखर को अपने खेमे में लाकर इंडिया ब्लॉक ने दलित वोटों को साधने का भी प्रयास किया चाहे अखिलेश यादव रहे हो या प्रयांका गांधी दोनों ही चंदरशेखर से गाहे बगाहे मिलते रहे हैं योगी सरकार बनने के बाद जेल जाने वाले चंदरशेखर आजाद इंडिया ब्लॉक की कितनी मदद कर पाएंगे इससे पहले सवाल उनकी क्षमता पर है कि क्या वो दलितों के नए आइकन बन कर उभर पाएंगे लखनव से रनवीर सिंग के साथ ब्यूर रिपोर्ट एंडिटीव इंडिया